राहुल जी, आपने क्या हिंदुस्तान का सुपारी लिया हुआ है? यह सवाल हम आपसे पूछना चाहते हैं। हिंदुस्तान की संस्कृति, हिंदुस्तान की सभ्यता, हिंदुस्तान की सोच, हिंदुस्तान की सरकार, इन सब की आपने सुपारी ली हुई है क्या कि विदेशी भूमि में जाकर इस प्रकार हिंदुस्तान को अपमानित और बदनाम करने का जो प्रयास कर रहे हैं, किसकी सुपारी ली हुई है आपने? Are you a contract killer, Mister Rahul Gandhi, of the idea called India? जो आज आपने कहा है, जो आपने किया है लंदन में, वो अक्षम्य है, क्षमा नहीं किया जा सकता है। आपने कहा कि यह जो सोच अभी भारतवर्ष पर सरकार चला रही है, वह सोच Muslim Brotherhood की है। आपने RSS और BJP इन दोनों के विषय में टिप्पणी करते हुए उन्हें Muslim Brotherhood के साथ कंपेयर कर दिया। आप इस देश के पार्लियामेंटेरियन हैं, आप इस देश के एक पॉलिटिकल पार्टी के अध्यक्ष हैं। आप केवल Rahul Gandhi एक व्यक्ति के रूप में लंदन में नहीं बैठे हुए हैं या लंदन में भाषण नहीं कर रहे हैं। जब बतौर एक लीडर ऑफ ऑपोजिशन के रूप में आप वहां भाषण करते हैं, पूरा विश्व आपके शब्दों को सुनता है कि आखिर देश के लीडर ऑफ ऑपोजिशन क्या कहते हैं। और जब आप कहते हैं कि जिस सोच, the idea which governs the country today, in a way you have taken into the gamut of your consideration the present government, कि ये एक आतंकी सोच है, ये एक आतंकवादी संगठन है, ये हिंदुस्तान आपसे आज सवाल पूछ रहा है, क्या हिंदुस्तान पे राज किसी आतंकवादी संगठन का है? ये 125 करोड़ हिंदुस्तान की जनता, बुद्धिमान जनता ने 2014 में जिस सरकार को वोट देकर लोकतांत्रिक प्रक्रिया से चुना था, क्या यह सरकार, क्या यह हिंदुस्तान की लोगों की सोच एक आतंकवादी संगठन के प्रति थी?